दोस्तों सुवागता आप से भी का एक बार फीर से आपके अपने यूटूब चैनल के के इंटीरियर पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेलिंग डिजाइन के बारे में तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं जो सेलिंग उपर च्छ बंदा हुआ था उपर उसके उपर हमने लोहे का जाल बांदा था और लोहे का जाल देख पार रहे हो आपकी इस परकार से बंदा हुआ है यह डिजाइन के अकोर्डिंग बनता है और यहां पर हमने जो पीवीसी पैनल था वो इंस्टोल करना स्टार्ट किया है पीवीसी प उपर दोबारा से डिजाइन बनेगा इसलिए यहां पर निशान भी लगाए जा रहे हैं और देखिए आप कुछ इस परकार से यह डिजाइन है और पूरा का पूरा जो डिजाइन बनेगा वो भी मैं आपको दिखाऊंगा जैसे यह कंप्लेट होईगी एक कंप्लेट वीडियो और अगर थोड़ी सी दिवारों की बात करें तो दिवारों को भी आप देख लीजिए यहां पर प्लस्तर नहीं हुआ और इस पर भी हमने पीवीसी वोल पैनल को इंस्टोल करना है बिना प्लस्तर के हम यहां पर पीवीसी वोल पै पैनल है यह 10 इंच का चोड़ाई में और 10 फूट की लंबाई में होता है कुछ इस परकार का यह पैनल और एक के बाद एक सीलिंग में लगता हुआ जाता है यह बेस पैनल है उसके बाद अपना इसको डारक कलर से डाउन किया जाएगा बीच में से भी और साइड में से भी द आप दाना और अगर दोस्तों थोड़ी सी कोस्ट की बात करें तो जो यहां पर ही माचल में पीवीसी सेलिंग करने की कोस्ट आती है वह 110 रुपए पर स्केर फुट के हिसाब से आ जाती है इसमें लेवर मटेरियल इन सब कुछ हमारा रहता है लाइटिंग वाइरिंग को छ और कैसे कैसे डिजाइन हमने यहां पर बनाए है वैसे तो यह पूरा का पूरा मकान है जिस पर हमने पीवीसी सेलिंग को इंस्टोल करना है और वो पूरे मकान का भी मैं आपको टूर कराऊंगा बाद में तो दोस्तों यह वाला जो सेलिंग का डिजाइन बन रहा है और जै